दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं trident लिमिटेड के बारे में। trident लिमिटेड जहां पर आज के दिन आपको इस share के अंदर अपर सर्किट देखने को मिल रहा है, लेकिन इस अपर सर्किट के पीछे एक बड़ी वजह है। ये अपर सर्किट trident की परफॉर्मेंस को लेकर नहीं, बल्कि मार्केट में आज जो तेज़ी आपको देखने को मिली इस कारण से देखने को मिल रहा है। trident के अंदर जो रिपोर्ट यहां पर निकल कर आई है, जो नतीजे यहां पर निकल कर आए हैं, अगर उस नतीजे का असर आपको इस share के ऊपर देखने को मिलता तो आज के दिन यहां पर आपको गिरावट ही देखने को मिलती। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, सारी चीज़ें आपको यहां पर एक्सप्लेन करने वाला हूं। और क्या कल के ट्रेडिंग सेशन में आपको trident के अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है या फिर यहां पर किसी प्रकार की कोई बड़ी गिरावट होने वाली है या नहीं, सारी चीज़ों को डिटेल में जानेंगे, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। सबसे पहले मैं आपको उस न्यूज़ की तरफ लेकर आ जाता हूं जिसको लेकर मैं यहां पर कह रहा हूं कि यहां पर आज के दिन आपको प्रॉफिट बुकिंग trident के अंदर देखने को मिल सकती थी अगर मार्केट का इंपैक्ट इस share के ऊपर देखने को नहीं मिलता तो। तो आप देख सकते हैं 10 मार्च 2022 यानी कि आज ही के दिन कंपनी ने अपने फरवरी मंथ का जो MONTHLY SALES का नंबर है वो यहां पर डिक्लेयर कर दिए हैं और नंबर्स जो निकल कर आए हैं वो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग निकल कर आए हैं। जैसा कि आपको पता है कि लास्ट जनवरी मंथ में भी जब कंपनी ने अपने सेल्स के नंबर जनरेट किए थे वो दिसंबर के कंपैरिजन में डिक्लाइन हुए थे, लेकिन यहाँ पर जो फरवरी के नंबर्स हमें देखने को मिल रहे हैं वो जनवरी के कंपेयर में भी यहाँ पर डिक्लाइन हुए हैं। तो अल्टीमेटली अगर हम इस डाटा को क्वार्टर थ्री के रिजल्ट से कंपेयर करें तो यहाँ पर यानी कि trident लिमिटेड के नंबर्स के ऊपर अब हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ पर मैंने आपके सामने दो महीने के सेल्स के नंबर ओपन कर रखे हैं। सबसे पहले जो आज यहां पर निकल कर आए हैं कंपनी की तरफ से, यानी कि 10 मार्च 2022 को जहां कंपनी ने फरवरी मंथ के सेल्स के नंबर डिक्लेयर किए हैं, और साथ ही साथ मैं यहां पर कंपेयर करके बताने वाला हूं इसको आपके साथ में जनवरी 2022 के सेल्स के नंबर के साथ में। तो सबसे पहले यहां पर आपको थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, लेकिन मैं आपको यहां पर क्लियरली बोल कर भी बताने वाला हूं ताकि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कंपनी के प्राइमरी डिवीजन के बारे में, यानी कि होम टेक्सटाइल डिवीजन के बारे में, जहां पर कंपनी ने बाथ लिनन में जनवरी मंथ में 3876 यानी कि 3876 मैट्रिक टन्स की सेल जनरेट करी थी। वहीं अगर हम फरवरी 2022 के बाथ लिनन की सेल्स की बात करें तो वो यहाँ पर 2809 मैट्रिक टन्स हमें देखने को मिल रही है। तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर गिरावट, यानी कि ऑलमोस्ट 1000 मैट्रिक टन्स का शॉर्टफॉल हमें यहाँ पर बाथ लिनन के बिजनेस में देखने को मिल रहा है। वहीं आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं बेड लिनन के बारे में। तो बेड लिनन में जहां जनवरी 2022 में कंपनी ने 3.2 मिलियन मीटर्स यानी कि 3.2 मिलियन मीटर्स की सेल्स जनरेट करी थी, वहीं फरवरी 2022 में कंपनी ने बेड लिनन की 2.6 मिलियन मीटर्स की सेल जनरेट करी है, यानी कि यहाँ पर भी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। अब बात करें यहाँ पर यान की सेल जो कि कंपनी की तरफ से निकल कर आई है, तो यान में कंपनी ने जनवरी 2022 में दस हज़ार तीन सौ उनचालीस यानी कि ten thousand three hundred and thirty nine metric tons की सेल जनरेट करी थी, जो कि फरवरी 2022 में रिड्यूस होकर 8,675 मैट्रिक टन्स रह गई है। तो कंपनी के प्राइमरी कोर बिजनेस में कंपनी की परफॉर्मेंस अब हमें यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट वाली देखने को मिल रही है, तो शॉर्ट टर्म में अभी आपको यहाँ पर सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। वहीं अगर हम इनके अदर सेगमेंट की बात करें, पेपर एंड केमिकल डिवीजन की, जहां पर लास्ट मंथ में यानी कि जनवरी 2020 में जो कंपनी के केमिकल सेक्टर है वहां पर दिसंबर से भी अच्छे नंबर्स निकल कर आए थे, लेकिन इस बार तो जो कंपनी के अदर सेगमेंट में नंबर पेपर और केमिकल्स में देखने को मिल रहे हैं वो तो जनवरी के कंपेरिजन में भी काफ़ी कम है। यानी कि पेपर में जहाँ कंपनी ने जनवरी में 12,825 मैट्रिक टन्स की सेल जनरेट करी थी, वही फरवरी में घटकर 12,460 मैट्रिक टन्स रह गई है। वहीं केमिकल की बात करें तो केमिकल में जनवरी ने जनवरी में कंपनी ने नौ हज़ार छः सौ सतहत्तर मैट्रिक टन्स की सेल जनरेट करी थी, जो कि फरवरी 2022 में घटकर सिर्फ आठ हज़ार सात सौ तिरसठ मैट्रिक टन्स रह गई है। तो मेरा कहने का एक सीधा सा मतलब है कि आज के दिन ट्रेडर्स के लिए trident एक रिस्की शेयर्स था, क्योंकि यहाँ पर आज के दिन अगर मार्केट में तेज़ी नहीं होती तो आपको यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग 100% देखने को मिल सकती थी। और आज के दिन जो आपको इस share के अंदर अपर सर्किट देख, देखने को मिल रहा है वो अल्टीमेटली मार्केट में जो आज आपको इतनी शानदार मूवमेंट देखने को मिले उसी के कारण देखने को मिल रहा है। तो अब बात करें कि कंपनी के जो MONTHLY SALES के नंबर्स निकल कर आए हैं वो रिड्यूस हुए हैं जनवरी के कंपेयर में, दिसंबर के कंपेयर में। तो यहाँ पर अब आपको क्या स्ट्रेटेजी लेकर चलना है। सबसे पहली चीज़, वॉल्यूम बेस्ड काम भी अब यहाँ पर स्टेबल हो चुका है, यानी कि आज से ठीक एक महीने पहले जो trident के अंदर वॉल्यूम बेस्ड काम हमें लगभग एक करोड़ क्वांटिटी डेली बेसिस पर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही थी, वो अब 36 लाख 40 लाख ऑलमोस्ट 40 टू 45 लैक्स के अप्रॉक्स देखने को मिल रहा है। लेकिन ऑर्डर बुक में अभी भी काफ़ी अच्छी फ्रेश बाइंग आ रही है। इसी के साथ में अब trident लिमिटेड का आरएसआई लेवल तो हमें मिड रेंज में देखने को मिल रहा है, लेकिन इसका मनी फ्लो इंडेक्स अब हमें ओवरसोल्ड जोन की कैटेगरी में जाते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन आपको यहाँ पर पैनिक बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर गिरावट होती भी है, प्रॉफिट बुकिंग आती भी है, तो फोर्टी नाइन रुपीज़ के सपोर्ट लेवल को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ये सपोर्ट लेवल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, जहाँ पर आपको शेयर्स काफ़ी टाइम रिवर्ट होते हुए देखने को मिला है। और सबसे खास बात ये कि कंपनी की जो क्रेडिट रेटिंग भी अभी निकल कर आई है, यानी कि नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स के थ्रू जो कंपनी ने फंड रेजिंग कर रखी है, उसकी जो क्रेडिट रेटिंग भी निकल कर आई है वो भी काफ़ी पॉजिटिव है, यानी कि ए पॉजिटिव की हमें देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल कंपनी के बिजनेस में थोड़ी सी यहाँ पर डाउनफॉल है, लेकिन अगेन कंपनी की परफॉर्मेंस यहाँ पर नेक्स्ट मंथ हमें इंप्रूव होते हुए देखने को मिल सकती है। और सबसे बड़ी बात, ऑलमोस्ट कंपनी आपको डेट फ्री देखने को मिलती है। तो यहाँ पर अगर आपने खरीदारी कर रखी है, आप एक इन्वेस्टर हैं, तो नो डाउट यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। बहुत जल्दी ये शेयर्स आपको सेवेंटी रुपीज़ का इसका पहला रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा, देन आपको हंड्रेड रुपीज़ का इसका नया टारगेट बहुत जल्दी देखने को मिल सकता है। आज दो ट्रेडिंग सेशन से आपको trident के अंदर अपर सर्किट देखने को मिल रहे हैं और इस अपर सर्किट के पीछे सबसे बड़ी वजह है कंपनी के क्रेडिट रेटिंग की परफॉर्मेंस और साथ ही साथ मार्केट के अंदर जो पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ रही है उसके कारण से। तो यहाँ पर अगर आप एक ट्रेडर हैं तो यहाँ पर आप जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो फिफ्टी नाइन रुपीज़ का लेकर चल सकते हैं और जैसे ही ये रेजिस्टेंस अचीव हो आप यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तब तो मैं आपके साथ लेवल ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ। तो उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर कल मार्केट में trident के अंदर प्रॉफिट बुकिंग होती भी है तो वहाँ पर आपको पैनिक बिल्कुल भी नहीं लेना है और साथ ही साथ सपोर्ट लेवल का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तो उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अनदर वीडियो किस share के ऊपर आप चाहते हैं नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। share market की हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आपने अभी तक अपस्टॉक्स जैसे इंडिया के लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन नहीं करा रखा है तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप विद इन अ फोर आवर्स अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। Thank you for watching, have a nice day.